नमस्कार दोस्तों, मैं संजय जैन एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। आज एक महत्वपूर्ण उपाय के बारे में मैं आपसे चर्चा करने वाला हूँ कि रेत के बिस्तर का उपाय का जिक्र कब आता है। ग्यारहवें घर में जब भी ग्यारहवें घर की हम बात करते हैं तो ग्यारहवां जो घर है वो शनि का घर है, यानी इलेवेंथ हाउस का जो मालिक है, जिसकी ज़मीन है, वो शनि की ज़मीन है। और खाना नंबर ग्यारह का जो पक्का घर है वो जुपिटर का है, यानी बृहस्पति का, यानी खाना नंबर ग्यारह का जो इमारत बोली गई है वो जुपिटर की बोली गई है। अब खाना नंबर ग्यारह में बैठे प्लेनेट की तासीर वैसी होती, उस ग्रह का असर वैसा ही होगा जैसा उस टेवे में शनि बैठा होगा। अब शनि उस टेवे में अच्छा है तो खाना नंबर ग्यारह में बैठा प्लेनेट का जो असर है वो भी उम्दा होगा। अगर शनि टेवे में ख़राब है तो खाना नंबर ग्यारह में बैठा प्लेनेट का असर जो होगा वो भी मंदा असर होगा। अब इलेवेंथ हाउस में कोई प्लेनेट बैठा है और खाना नंबर एक में या खाना नंबर तीन में अगर उसके मित्र ग्रह बैठे हों तो खाना नंबर ग्यारह का जो रिज़ल्ट है, जो असर है, अमूमन वो अच्छा मिला करता है। अब जिस रेमेडी का जिक्र मैं करने वाला हूँ वो खाना नंबर ग्यारह में सूरज के बैठने की। तो ये वीडियो आप डिटेल में देखें ताकि आपको आपके काम आ सके या आपके किसी चिर परिचित के काम आ सके। खाना नंबर ग्यारह में सूरज बैठा हो और ग्यारह खाना नंबर ग्यारह के समय में ऐसे इंसान को धर्मी बोला गया, धर्मी तपस्वी राजा की संज्ञा दी है। जब तक वो मंदी खुराक का आदी ना हो जाए, अपने कैरेक्टर को ख़राब ना कर ले। अब खाना नंबर ग्यारह में सूरज बैठा और ऐसा इंसान अगर मंदी खुराक का आदी हो जाए, मंदी खुराक का मतलब ये है कि ऐसा इंसान अगर शराब पीने का आदी हो जाए, नॉनवेज खाने का आदी हो जाए, तो ऐसे में इंसान क्या कर बैठता है कि यहाँ शनि को मंदा कर बैठता है, क्योंकि ये शनि का घर है और यहाँ बैठा प्लेनेट की तासीर जैसा मैंने बताया कि शनि जैसे होती है। तो अब ग्यारहवें में बैठा जो सूरज है वो चलता ही शनि की प्रवृत्ति से, यानी उसका नेचर ही वैसा होता है जैसा शनि का होगा। तो ऐसे समय में जब वो मंदी खुराक लेना शुरू करता है तो उसमें क्या होता है कि अब उसका शनि और सूरज दोनों खराब होने लगता है। तो ऐसे समय में जब उसका शनि को वो मंदा कर बैठता है तो सूरज की प्रवृत्ति अपने आप खराब होने लगती है। अब खाना नंबर ग्यारह में दिखता सूरज है कि कुंडली में वो दिख रहा है, उसके असर असर जो है हम खाना नंबर ग्यारह के सूरज को मान के चल रहे हैं, लेकिन इन हालातों के बाद में जब भी वो अपनी खुराक में मंदापन शामिल कर ले, मंदी खुराक शामिल कर ले, तो यहाँ सूरज सूरज ना होके राहु नीच की प्रवृत्ति हो जाता है। यानी उसका असर वैसा आता है जैसा राहु खाना नंबर ग्यारह का असर आया करता है, या उसके सम्मान में, उसकी ज़िंदगी में जो सम्मान के हालात हैं, उसकी ज़िंदगी में जो परोपकार के हालात हैं, या सूरज जो एलेवेंथ में बेनिफिशियल रिजल्ट दे सकता है वो उसको नहीं मिलता है। तो ऐसे वक्त में क्या करता है कि शनि जो है वो सूरज को डेस्ट्रॉय करने का हुक्म राहु को दे देता है। जैसे मैंने बताया कि शनि जब मंदी खुराक शामिल कर ली तो शनि को आपने ख़राब कर लिया। जब सूरज एलेवेंथ हाउस में बैठा है, मंदी खुराक आपने शामिल कर ली, तो उस समय आपने शनि को ख़राब कर लिया और शनि के मार्फत ग्यारह में बैठा सूरज ख़राब हो गया। तो अब सूरज वहाँ सूरज ना होके राहु नीच प्रवृत्ति जैसा होता है, यानी उसके असर उस तरह के हो जाते हैं। तो मंदी खुराक लेने का खामियाजा क्या होता है, जैसा लिखा हुआ है कि इसमें जो अब सूरज जब ख़त्म हो रहा है, सूरज के फल जब ख़राब हो रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि सूरज जो अपनी दिक्कतें हैं वो केतु के ज़रिए जाहिर कर देगा। केतु के ज़रिए मतलब सूरज एलेवेंथ में लिखा हुआ है कि इंसान अगर मंदी खुराक का आदी हो जाए तो उसको लावल्दी मिल सकती है। लावल्दी मिल सकती है जब स्पेशली ये लिखा हुआ है कि जब जुपिटर और केतु भी खराब हो जाए, है ना। केतु नर संतान का कारक बोला गया है लालकिताब में, और जुपिटर को संतान का कारक जुपिटर को भी देखते हैं और केतु को भी देखते हैं। तो उस केस में क्या होता है कि केतु खराब हो जाता है और उससे जो संतान के औलाद के सुख हैं वो खराब होने लगते हैं। तो ऐसे इंसान को ज़िंदगी भर औलाद के लिए तरसना पड़ता अगर वो अपनी खुराक में मंदी खुराक शामिल कर ले। और इसके अलावा लेकिन अगर ऐसा इंसान सोबर तरीके का है, सोबर नेचर का है, सात्विक भोजन करता है, लोगों की सेवा भावना करने वाला होता है, तो उसमें क्या होता है कि तब उसे इन प्रॉब्लम से नहीं जूझना पड़ता है ना। तो इसीलिए सूरज खाना नंबर ग्यारह के वक्त ऐसे इंसान को धर्मी तपस्वी राजा बोला गया है कि ऐसा इंसान प्रारब्ध के कोई अच्छे कर्म लेके आया होगा कि राहु की कहीं मंदापन शामिल है, वो बात अलग है कि तब उस केस में ये बिगड़ने के चांसेस ज़्यादा बनते हैं। बाकी अदरवाइज़ सूरज ग्यारह परोपकार करने वाला होता है, सच का साथ देने वाला होता है, गवर्नमेंट से बेनिफिट मिलने की उसको बहुत संभावनाएं रहती है, मिलता भी है। ऐसे कई जातक देखे गए हैं सूरज इलेवेंथ या तो गवर्नमेंट सर्विस में होते हैं या गवर्नमेंट से उनके परिवार में कोई इनकम आती है। सूरज ग्यारह की एक निशानी है कि वो जिस मकान में रहते हैं उसके पास जो गली वाला, उसके पास जो गली होगी उस गली में दीवार से लगता हुआ एक दरख्त होगा, दरख्त यानी पेड़ होगा। ये सूरज इलेवेंथ की निशानी है। सूरज इलेवेंथ की एक निशानी और मैं बताता हूँ कि ऐसे इंसान के शादी के समय या तो ससुर नहीं होते या शादी के थोड़े समय बाद ही वो इस दुनिया से रुखसत कर जाते हैं। ये सूरज इलेवेंथ वालों की निशानी है। सूरज जब ग्यारह में ख़राब हो रहा होगा तो उसे सपने में सांप दिखते होंगे या सांप उसको डेली रूटीन की ज़िंदगी में भी उसका वाबस्ता इनसे पड़ता रहता है। इलेवेंथ में जैसे मैंने कहा कि मंदी खुराक का आदि हो जाए तो उसे राहु केतु की जो मुश्तरका उम्र है, यानी 45 वर्ष की उम्र है, राहु केतु मुश्तरका उम्र इसको बोलते हैं कि 45 साल की उम्र, दोनों की जो संबंधित, यानी केतु की उम्र जो है वो बयालीस से 48 वर्ष है, तो उस समय में राहु केतु दोनों की मुश्तरका उम्र हम 45 वर्ष लेते हैं, तो 45 वर्ष की उम्र तक तो संतान सुख से वो महरूम रहता है, और उसके बाद भी अगर उसे संतान मिलती है तो वो किसी आ, वो बृहस्पति और केतु के आशीर्वाद से और प्रायश्चित करने के बाद मिलती है। तो यहाँ पे प्रायश्चित क्या लिखा है? प्रायश्चित जैसे इलेवेंथ हाउस में एक रेमेडी आती है कि अगर उसने सूरज को मंदा मंदी खुराक की वजह से गोश्त लेने से, शराबखोरी करने से अगर आ, उसकी ज़िंदगी में लावल्दी के हालात बन गए, यानी संतान नहीं हो रही है, तो इसका जो प्रायश्चित है वो एक ज़िंदा बकरा जंगल में छोड़ देने की रेमेडी है। ज़िंदा बकरा आ, या बकरा छोड़ने के लिए क्यों बोला? बकरा छोड़ने के लिए इसलिए बोला क्योंकि बकरा जो है वो हम सूरज से देखते हैं, है ना, और उसको जंगल में छोड़ने की बात की। जंगल यानी खाना नंबर आठ में उसको जो शनि का हेड क्वार्टर है वहाँ जाके, यानी उस बकरे को ज़िंदगी अदा करने का हुक्म दिया है, यानी उस आ, बकरे को जो है राहु की गिरफ्त से, यानी राहु की गिरफ्त से सूरज को निकालने की रेमेडी है ये, कि सूरज को बचा लेना उसकी गलती का प्रायश्चित ये होगा कि बकरा आपको कटने से बचा लेना है और उसको आज़ाद करवा देना। आज़ाद करवाने से ये होगा कि सूरज आज़ाद हो जाएगा, राहु की गिरफ्त से छूट जाया करता है। जब राहु की गिरफ्त से छूटेगा तो सूरज भी अच्छा हो जाएगा और शनि भी अच्छा हो जाएगा। इसलिए यहाँ एक ज़िंदा जवान बकरा जंगल में छोड़ने की बात कही गई है। तो ऐसा बकरा शनिवार के दिन छोड़ा जाना चाहिए। आ, कोशिश करें कि उसका ब्लैक कलर हो, तो उसे जंगल, वीरान जंगल में छोड़ के उसको ज़िंदगी दे दें ताकि वो कटने से बच जाए, उसको ज़िंदगी मिल जाए। तो इससे ये सूरज और शनि बेनिफिशियल हो जाते हैं। प्रायश्चित की ये रेमेडी लिखी गई है। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होगा कि सूरज ग्यारह में अगर मंदी खुराक भी आपने ले ली तो लावल्दी ही मिलेगी या संतान नहीं होगी, ऐसा हर कंडीशन में नहीं होता। इसमें जुपिटर और केतु को देखना भी ज़रूरी है। इसके अलावा कई बार क्या होता है कि कस्टम, जो संस्कार होते हैं ना, उन संस्कारों में भी ये चीज़ चली आती है कि भाई उनके संस्कारों में है, यानी उनके रीति रिवाजों में, प्रचलन में है ये खुराक लेना, तो उस केस में ये हो सकता है कि बृहस्पति और जुपिटर की मदद से वो इतना हार्म ना करे। बाकी जैसे किसी के अगर बाप दादा ने आ, नहीं लिया, अल्कोहल नहीं लिया, नॉनवेज नहीं लिया, और ऐसा इंसान खुद उसको खुद से शुरुआत कर दे ऐसी चीज़ों की, तब उसकी मंदापन ज़्यादा शामिल होगा। बाकी जो कंडीशन मैंने बताई कि कस्टम से चला आ रहा है, रीति रिवाज से, उसमें भी मंदापन तो शामिल होगा, उसमें भी कई बार ये केसेस बनेंगे कि लावल्दी की हालात पैदा ज़रूर उसमें भी हुआ करते हैं, या संतान के सुख, अगर संतान मिल भी जाए तो वो संतान किसी काम की नहीं होती। तो ये सूरज ग्यारह की कुछ चीज़ें। यहाँ आप क्या करें कि अगर सूरज ख़राब हो रहा हो, जैसे मैंने कहा कि राहु की प्रवृत्ति बढ़ गई है, तो बृहस्पति को भी स्ट्रॉन्ग करें। बृहस्पति को स्ट्रॉन्ग करेंगे तो खाना नंबर ग्यारह जो इमारत है वो बृहस्पति की इमारत है, तो उस इमारत को मजबूत करें। बृहस्पति, जब भी बृहस्पति को पॉजिटिव करते हैं, बृहस्पति को पॉजिटिव करने से क्या होता है कि राहु जो है उसका असर धीमा पड़ने लगता है, क्योंकि बृहस्पति को काफ़ी हद तक राहु कमज़ोर कर दिया करता है। तो ये, और बृहस्पति को जैसे ही पावर मिलती है वो राहु को दबा देता है। तो ये एक चीज़ है, इसको थोड़ा आप समझें। इसके अलावा जिस टॉपिक पे आज चर्चा है वो सूरज ग्यारह में फरमाया गया है कि रेत के बिस्तर का उपाय। अब रेत क्या होती है? रेत जो होती है वो बुध होती है। मिट्टी हम शुक्र, लालकिताब जो है आ, मिट्टी को शुक्र मानती है और रेत को बुध मानती है। अब यहाँ रेत का उपाय आ, जो है वो लिखा गया है आ, खाना नंबर ग्यारह में जब सूरज हो, रेत जो है वो बुध है, यानी यहाँ सूरज को बुध की सपोर्ट दे दें, यानी सूरज का जो मित्र है वो बुध है। खाना नंबर ग्यारह जो है वो शनि का भी घर है, तो यहाँ पे बुध जो है शनि का भी मित्र है। अगर सूरज मंदा कर लिया है तो यहाँ जो राहु की इन्वॉल्वमेंट हो रही है उसको ढकने के लिए जो बुध है वो राहु का भी मित्र है। तो अब क्या होगा कि सूरज और बुध को जब हम मिलाने की कोशिश करते हैं तो उससे क्या मंगल नेक की प्रवृत्ति आती है, और जब भी मंगल नेक की फितरत आएगी, यानी जब भी कुंडली में मंगल नेक का असर ज़्यादा होगा तो उस कुंडली में राहु का झुकना या राहु का कंट्रोल होना स्वाभाविक है। तो मंगल नेक की वजह से राहु भी कई दफ़ा बहुत ज़्यादा हद तक कंट्रोल हो जाया करता है अगर मैलेफिक इफेक्ट का। अब यहाँ राहु अगर, जैसा मैंने बताया कि राहु दिख रहा है, है ना, कि सूरज डिस्ट्रॉय हो चुका है और राहु के हालात ज़्यादा दिख रहे हैं, तो उस केस में क्या करता है राहु ग्यारह में बैठ के, जैसे राहु ग्यारह में एक कंडीशन है कि राहु ग्यारह में बैठ के बृहस्पति को उड़ा के रख देता है, यानी ख़राब कर देता है। तो उस केस में हमें ये भी समझना पड़ेगा कि यहाँ राहु को कंट्रोल करने के लिए जुपिटर की मदद भी अहम है। और यहाँ बुध के जिस रेमेडी की हम बात कर रहे हैं कि रेत का बिस्तर, रेत का बिस्तर यानी बुध की सपोर्ट से सूरज को अच्छा करें, सूरज बुध का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा माना जाता है। और इसमें आपको क्या करना है, रेत का बिस्तर लेना है, यानी आप कोई बेड बिछा दें और रेत की दो एम एम की, दो इंच की एक लेयर बना दें। उस लेयर पे आप बनियान पहन के सोएं ताकि वो आपके जिस्म से टच होती रहे। तो इससे क्या है कि अगर ये है कि आपने सिर्फ रेत बिछा दी और शर्ट पहन के सो रहे हैं और पूरी तरह से वो आपकी बॉडी को स्पर्श नहीं कर रही, टच नहीं कर रही, तो उस रेमेडी का उतना कोई बेनिफिशियल रिजल्ट नहीं आता। तो इस केस में आप ये करें कि बनियान पहन के सोएं या इस तरह से सोएं कि रेत जो है आपके शरीर को टच करते रहे। तैंतालीस दिन कंटिन्यूशन में ये उपाय करना है। ये रेमेडी जो है आप बुधवार से शुरू कर सकते हैं, है ना। इसमें ये ध्यान रखना है कि पहला दिन चौथ, नवमी, चतुर्दशी ना हो, सूरज जो हो, इन अमूमन दिनों में ज़्यादातर ये कहते हैं कि अमूमन दिनों में शनि मुस्तरका समय ना हो, शनि का ख़राब समय ना हो, शनि का मुतल्लिक समय ना हो। मुतल्लिक समय मतलब जैसे बारिश का समय, आंधी का समय, तूफान का समय, ऐसे समय में कोई भी रेमेडी शुरू ना की जाए और ऐसे समय में ज़्यादा कोशिश भी ना की जाए रेमेडी करने की, क्योंकि जब शनि का मुतल्लिक समय होता है, यानी जब ये जो मैंने बताया था, इसमें क्या होता है कि दिन का जो प्लेनेट है, जैसे जिस सूरज का दिन है, तो उसमें शनि की इन्वॉल्वमेंट पीछे से कहीं ना कहीं रहती है ना। पूरी तरीके से वो मुतल्लिक समय शनि का नहीं माना जाता, उस ग्रह पर यानी सूरज पे शनि का प्रभाव रहता है, अगर ख़राब दिन बारिश का समय भी है तो। तो ये एक चीज़, ये रेत का बिस्तरा आप कर सकते हैं, बहुत अच्छी रेमेडी है ये। इससे आपके बिजनेस में भी फाइनेंशियल कंडीशन स्टेबल करने में मदद मिलती है, क्योंकि बुध जो है, बुध से हम फाइनेंस भी देखते हैं, तो इससे जो स्टेबिलिटी है वो आनी आपके शुरू हो जाएगी। बिज़नेस कर रहे हैं तो बिज़नेस में आपको धीरे धीरे ग्रोथ मिलनी शुरू हो जाएगी। बहुत अच्छी रेमेडी है और सूरज और बुध मिलके एक अच्छा कॉम्बिनेशन आपकी ज़िंदगी में क्रिएट करेंगे और आपको आ, इस रेमेडी से बहुत लाभ होगा। तो ये एक रेमेडी थी जो डिटेल में एक्सप्लेन करनी थी आपको। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप अपनी कुंडली मुझे दिखाना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। धन्यवाद।